Good morning friends, legal adviser के सेगमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बात करेंगे कि यदि आप online shopping करते हैं और आपने जिस क्वालिटी का आपने सामान परचेज़ किया है और आपके पास सामान तो डिलीवर हुआ, लेकिन आप यूज़ करने, कुछ समय यूज़ करने के बाद आप पाते हैं कि उसकी क्वालिटी सही नहीं है, तो आप कंज्यूमर कोर्ट में किस प्रकार से शिकायत करेंगे और आपके, आपको कहाँ जाना होगा। या आप किसी दुकान से शॉपिंग करते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान या कोई अन्य सामान ख़रीदते हैं और जिस क्वालिटी का आपने सामान ख़रीदा, आपने पेमेंट तो उसी प्रकार से की है, उस उतने ही पैसे आपने पे किए हैं, बट उस सामान की क्वालिटी सही नहीं थी, फिर आपको लगता है कि आपके साथ फ्रॉड हो गया, तो उसकी आप कंज्यूमर कोर्ट में शिकायत कर सकते हैं। तो उसके बारे में आपको बताऊंगा कि आपको कहाँ जाना होगा और किस लेवल पर आप उसकी कंप्लेन कर सकते हैं। उसके लिए फ्रेंड्स आपको डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कंज्यूमर कोर्ट बनाए गए हैं। आप यदि आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जाना चाहें तो डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट में उसकी शिकायत कर सकते हैं। उसके लिए यदि आप डिस्ट्रिक्ट में ना जाना चाहें तो उससे बड़ा आप स्टेट लेवल में यानी राज्य लेवल पर कंज्यूमर कोर्ट बना हुआ है, उसमें भी अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तथा नेशनल लेवल पर भी बना हुआ है, नेशनल कंज्यूमर कोर्ट भी बना हुआ है। तो इस प्रकार से आप इनमें जाकर शिकायत कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर यदि आप शिकायत करते हैं तो आपको मिनिमम फ़ीस लगती है, यानी आपको प्रोसीडिंग्स में जो केस चलता है उसमें ज़्यादा समय नहीं लगता और आपको फ़ीस भी कम पे करनी होती है। तो आप इस प्रकार से शिकायत कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने मान लीजिए कोई सामान आपने दस हज़ार का लिया है, आप कोर्ट में, नॉर्मल कोर्ट में आप शिकायत करते हैं तो उसकी आपको पता चला आपको फ़ीस ही बीस हज़ार रुपये भरनी पड़ी, तो आपके साथ तो ज़्यादा धोखा हो गया। तो उसके लिए आपको मैं सजेस्ट करूँगा और आपके लिए बेस्ट ये रहेगा कि आप जो भी डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट है या स्टेट कंज्यूमर कोर्ट है या नेशनल कंज्यूमर कोर्ट है, तो आप यहाँ पर शिकायत कीजिए। तो इसमें प्रोसीडिंग्स भी जल्दी होती और आपको फ़ीस भी कम पे करनी होती है। आप चाहें तो वहाँ पर एडवोकेट भी हायर कर सकते हैं, यानी आप एडवोकेट भी केस के लिए रख सकते हैं, जिसमें आपको जल्दी निर्णय आपके फेवर में आएगा। और इसके लिए यदि आप वहाँ पर शिकायत करते हैं तो किन किन के लिए, किन रीज़न के लिए आप शिकायत कर सकते हैं, यानी आप जैसे ऑनलाइन आपने शॉपिंग की है उसमें आपको फ्रॉड हो गया है, या किसी दुकान में जाकर शॉपिंग की है फ्रॉड हो गया तो उसके लिए भी शिकायत कर सकते हैं, या कोई आप कनेक्शन यूज कर रहे हैं यानी टेलीफोन यूज़ कर रहे हैं, ये किसी भी कंपनी का कोई भी यूज़ कर रहे हैं, और जिस प्रकार से आप पैसे पे कर रहे हैं उसकी सर्विसेज आपको ठीक प्रकार से नहीं मिल रही, तो उसके लिए भी आप शिकायत कर सकते हैं। आप डायरेक्ट कोर्ट में न जाकर आप कंज्यूमर फोरम में उसकी शिकायत कर सकते हैं। आप इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी कर सकते हैं, गैस कनेक्शन के लिए भी कर सकते हैं। आपको कोई परेशानी होती है, आप पैसे पे करते हैं लेकिन आपको उस प्रकार की सर्विसेज नहीं मिलती, तो आप उससे उसके लिए कंज्यूमर कोर्ट में कंप्लेंट कर सकते हैं।
क्योंकि कंज्यूमर कोर्ट में फ़ीस आपको मिनिमम फ़ीस यानी कम फ़ीस लगती है और नॉर्मल कोर्ट में आपको फ़ीस ज़्यादा वकील चार्ज करते हैं तो इसके लिए आप कंज्यूमर कोर्ट में शिकायत कर सकते हैं। और इसमें सबसे सही बात यह है कि आप कंज्यूमर कोर्ट में शिकायत करते हैं तो ज़्यादा मामले में ऐसा होता है कि कंज्यूमर के फेवर में ही डिसीज़न आता है। तो इसलिए आप कंज्यूमर कोर्ट में ही शिकायत कर सकते हैं, जिससे आपको जल्दी और कम फीस में आपको जल्दी रिलीफ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इस संबंध में कुछ और आपको जानना या समझना हो कि इस, किस प्रकार से आप इसमें केस करेंगे, इसका क्या प्रोसीजर है, तो आप मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो मैं वीडियो बनाता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो आशा करता हूँ आप जो आज मैंने जानकारी दी है आपको ज़रूर पसंद आएगी और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक बटन प्रेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice time.